मैं खाना लेने जा रहा हूं प्रोफेसर क्या आपके लिए भी कुछ लेया हूं मैं जंग में रक्षा कवच के बारे में सोच रहा था जिस पर मैं काम कर रहा हूं यह चीजबर्गर के सीधे हमले को रोक सकता है मेरा मतलब है अग उगलती मिसाइल को प्रोफेसर अब आपको एक ऐसा सुरक्षा कवच चाहिए जो आपको इस सुरक्षा कवच से बचाए माफ करना लीना मैं बहुत ही बेढंगा हूं पर एक बहुत ही प्यारे बेढंगे क्या तुम्हें सच में ऐसा लगता है हां बेशक तुम्हें तुम्हारे सिवा मेरी इतनी बड़ी मदद कान करेगा कैसी मदद तुम्हें याद है वो सबसे बड़ा विलन जिसका नाम नेक्स है जिसने शेहर के कई हिस्सों को नुक्सान पहुचाया था वही जैसे बहुत कड़ी सीक्योरिटी में रखा हुआ है हां बिल्कुल वही फि बाती हो उसकी इंट्रव्यू क्यों नहीं ली जाती उससे लोगों से बात करना बिल्कुल पसंद नहीं बलकि वो लोगों की हड्डियां तोड़ना पसंद करता है इसलिए तो यह इंट्रव्यू बहुत ही खास होगा वेहां मैं सोच रही थी क्योंना तुम मेरे कैमरा मैं चलो मैं मैं तुम्हार साथ जिल चलो ऐसा कभी नहीं हो सकता ओ अच्छा मैं तो बस पूछ रही थी मैं अकेली ही चली जाओंगी ठीक है ठीक है लीना मैं तुम्हार साथ चलोंगा तुम तो मेरे हीरो हो तुम्हारा हीरो झाल झाल आपना ये ड्रामा बंद करो और ये बताओ तुम्हें क्या चाहिए जैकॉल आर्मी मेरे आविशकार साइबॉग नेक्स को कहीं और ले जाने वाली है वो उसे इंडिस जेल से कड़ी मिलेटरी बंकर की सुरक्षा में ले जा रहे हैं मेरा आविशकार उनके पेस पर है मैंने उनके लिए एक परफेक्ट साइबॉग सोल्जर डिजाइन किया था और उसका मुझे यही ना मिल रहा है मुझे वहाँ से निकाल कर और उसे वहाँ चानवलों की तरह बंद करके पर आपको जेल में बंद उस मुझरिम की इतनी फिकर क्यों है वो कोई मामूली मुझरिम नहीं है बहुत अच्छे बच्चे ये हतियार मेरी आमी में हिट हो जाएगा बहुत खुब तो सरकार मुझे हतियार बनाने के लिए मदद करे की न इसमें मदद की बात कहां से आ गई इसके आविश्कार को ले जाओ कोई भी मेरा आविश्कार इतनी आसानी से नहीं ले जा सकता मैं इन्हें बता दूँगा कि किस के पास है असली पावर जनरल डिगोजे ने मुझे आतंखवादियों को हतियार बेचने के जुर्म में गिरफ्तार किया और फिर मुझे 20 साल के बाद इस शर्प पर रिहाद किया गया कि मैं उनके लिए सूपर साइबर वारियर डिजाइन करूंगा जिगोजे के बहतरीन सिपाही लेफटनेन नेक्स ने मेरे एक्सपेरिमेंट के लिए खुद को पेश किया इसमें थोड़ा दर्थ हो सकता है अपने देश को बचाने के लिए मैं ऐसे कई दर्थ सहने के लिए तयार हूं सर्थ हुआ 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 है वाह लाद जवाब मुझे सूपर साइबॉक्स की पूरी की पूरी फॉर्ज चाहिए मुझे लगा आखिर मैं अपनी काम्याबी पाने के बहत करीब हूँ पर उस मकार दिगोजे ने मुझे फिर से थोका दे दिया मैंने खुद की शेयतान साइबर सिपाईयों की फॉज बनाने का फैसला किया ताकि मैं दिगोजे और उसकी कमजोर फॉज को हरा सकूँ और इसलिए ना सिर्फ मैंने नेक्स को सूपबावस दी बल्कि उसके दिमाद को भी री प्रोग्राम कर दिया मैं इसमें काम्याब भी हो जाता अगर जन्रल जी गोजे नेक्स में मेरे न्यूक्लिय पावर सोस को इंस्टॉल करने से पहले पकड़ना लिया होता पर वो फिर से मुझे दोका नहीं दे पाएगा आपकी मदद से किलविश मैं नेक्स को बेरोग शक्ती दे पाऊंगा जो ढिगोजे और उसकी फॉज को बरबाद करने के लिए काफी होगा और शक्तिमान का क्या बहुत ही आसान है बहुत ही आसान है बहुत हाहा बहुत हाँ मोगो दो कर क दो कर दो कर दो क्दे है और शक्तिमान जे है ऊसा Expect को पाल तो क्काब थह पूस दे लिसना आसाल ये तो प्रोफेसर ग्यानी का सिक्योरिटी बैज है। मैंने तो बस आज के लिया है। अपनी पहचान को छुपा कर सरकारी बिल्डिंग में घुसना गैर कानूनी है। अगर तुम नहीं आना चाते तो यहीं उतर जाओ, मगर मैं अंदर जा रही हूँ। माफ कीजिए, आप अंदर नहीं जा सकती। होती है, तो अगली 20 साल जेल में तुम बिताओगे, समझे। आप अंदर जा सकती है। माफ कीजिए, आप अंदर नहीं जा सकते। पर यह एक एमर्जेंसी है, हम यहाँ एक बीमार कैदी को हॉस्पिटल ले जाने के लिए आये हैं। मुझे एम्बुलेंस के अंदर जार्ज करनी होगी। मरीज का नाम क्या है? वो मरीज हो तुम। यह मेरी जिन्दगी का सबसे खास इंटरव्यू होगा, वेहान। उमीद है कोई गरबर ना हो। तुम जैसी हो वैसे अच्छी लगती हो। रिलाक्स, सब कुछ ठीक रहेगा। असोसियेट कमांडर? मैं आपको सब बताती हूँ। इसकी जरूरत नहीं है, सब कुछ नजर आ रहा है। मेरे ट्रेंड गार्ड्स ने तुम्हें अंदर आने दिया। इसका मतलब तुम्हारी पैचान सही है। ये कड़ी सुरक्षावाली जेल अब और भी सुरक्षीत है, क्योंकि अब मैं जो इसका इंचार्ज हूँ। तुम इस जेल में वीडियो रिकॉर्ड नहीं कर सकती। ओ, मैं। सिवाए इसके की रिकॉर्डिंग सिर्फ मेरी ही की जाए। इसके बदले मैं तुम्हें जेल की सैर करवा सकता हूँ। तुम अपने प्राइम टाइम न्यूज स्टोरी में मेरे नए असाइन्मेंट के बारे में बताना। ये रिकॉर्ड तो नहीं किया ना तुमने। इस घटिया और मकार मुझ्रिम को मैंने अपने हाथों से पकड़ा है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोगे। और इस खतरनाक जानवर ने एक छोटी बच्ची को बंदी बना कर रखा हुआ था। पर मैंने भी बड़ी बहागुरू से अपनी कलारी मार्शलाट का इस्तेमाल किया और इसके छुट्टी कर दिया। इस हिस्से को निकाल देना नहीं तो मा नहीं का दावा ठोक दूँगा। यह बेशक खुंखार लगते हैं पर जब इने मेरा सामला करना पड़ता है तो किती छोटे डरपोक चुहे जैसे बन जाते हैं। मेरा आज तक का सबसे बड़ा मुझरिम आज तक का सबसे ताकतव साइबॉग विलेन। मेरे मुकाबले वो कुछ भी नहीं है। मैंने उसे अपने एक हाथ से पकड़ लिया था। यह तो दूरो हाथ है। बिल्कुल गलत समझे। मैं तो अपनी मसल स्ट्रेच कर रहा था। उस वक्त ऐसे किया था। देखो नेक्स को आर्मी भी नहीं रोक पाई पर मैंने उसे आसानी से कबजे में कर लिया। इस वक्त वो कड़ी सुरक्षा वाली जेल में कैद है। बिल्कुल गलत है। मैं नेक्स के बारे में सब कुछ जानता हूँ। ये भी कि उसे कहां रखा गया है। ये मैं भाबित कर सकता हूँ। मेरा पावा रिमोट हमें सीधे नेक्स तक ले जाएगा टिक तक उस बेवकूफ को ठिकाने लगाओ तुम लग कानो मैं नर्स हूँ डॉक्टर डॉक्टर खेलोगे लगता है इसे मुझसे प्यार हो गया है मुझे लगता है तुम्हारा दिमाग खराब रहे बक्वास बंद करो और मेरे पीछे आओ ये तो एसेपी है वाई ये तो मेरी सोच से आसान होगा तुक जाओ ये सुरक्षित जेल है यहां कोई नहीं जा सकता दो फुट का मजबूत स्टील और इसे बनाया है राजी के जाने माने लॉकिंग सिस्टम वालों ने प्रवेश निशेद प्रवेश निशेद ये क्या है प्रवेश निशेद कितना दिकार कंप्यूचर है मैं एसिस्टेंट कमांजर आफ पुलिस हूँ और मैं इस दिर्वाजे को खोलने का हुक्म देता हूँ नहीं तो मैं तुमें कैफेटेरिया इची में बेच दूँगा आवाज की पैचान हो गए है ये तभी आवाज पैचानते हैं जब इने पता चल जाता है कि कुछ काम है बड़ी है अगर मेरा हुक्म मानोगे तो किसी को कुछ नहीं होगा बंद कर दो सबको तो तुम्हारा मतलब काम से था काम कहा था किसने कहा था मैंने मेरा मतलब वो नहीं था मैं तो बस अपने काम से काम रखता हूं नहीं नेक्स अपने मास्टर पर मत गुर्राव देखो हम कुछी पल में फिर से अच्छे दोस्त बन जाएंगे नहीं नहीं देखो मुझे मुझे मारावाण सिभायो एक सिभी को मनाच्चा ये मम्मी ये लग बारे लीना रे सही कहाना मैं तुमारे ब्लोक पड़ता हूं काफी अच्छा लिखती हो पर मैं उतना बुरा नहीं हूं जितना तुम सोचती हो मैं बहुत बहुत ज्यादा बुरा हूं और अगर यहन्हां चाहतीकि मैं इसे साबिध करूं तो जैसा मैं कहता हूं वैसा करो और मैरा वीडियो मेसेज रिकौर करो मैं ऐससा नहीं करूंगी जैसी तुम्हारी मर्जी नेक्स इसे बताओ कि मैं कितना बुरा हूँ ठीक है यह फुरीना बात तुम्हें कहां था ओ हां थ्री टू वान मैं जुरू करता हूँ अखिर कर तुमने जो मुझे ठोका दिया था उसका बतला लेने में आ गया हूँ प्रॉफसर ग्यानी और तुमसे भी डिगोजे अगर तुम दोनों फॉरान इस इंडस सिटी जेल में नहीं आये तो मैं यहां बंच सभी खुखार कैदियों को आजाद कर दूँगा शायद तुम सोच रहे होगे कि जैकॉल का साइबोग एक और मामुली लोहे की मशीन है जिससे तुम तबाह कर सकते हो पर इस पार तुम बिलकुल गलत सोच रहे हो नेक साजादुनिक देविय शक्ती है और वो ना सिर्फ ग्यानी और दिगोजे को बलकि तुमें भी खत्म क कर देगा तुम जानते हो कि मैं ऐसा नहीं होने दूंगा किलविश ऐसा हो रहा है शक्तिमान ऐसा हो रहा है अंधेरा कायम रहे खुद को हमारे हवाले कर दो जैकॉल तुम चारों से खिर चुके हो ऐसा मत करो जैकी इससे पहले कि किसी को कुछ हो आत्म समर्पन कर दो ओ लोगों को तो कुछ ना कुछ होगा बेशक होगा हाँ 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 यह सूपर सोल्च आर्बी की प्रॉफर्टी है जैकॉल तुम मुझे खत्म करके ही वापस इसे चुरा पाओगे वापस चुरा पाओगे मतलब इसे तुमने मुझ से चुराया था हाँ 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 देखो मैं तुम लोगों की सजा कम करवा सकता हूँ तुम लोग उतने पूरे आदमी नहीं हो मैं यहां बिना दिखे शक्तीमान में नहीं बदल सकता हाँ जब तक की इसे पर क्या यही वो अच्छे लोग हैं जोने आप डर्पोग चोटे चुहे कह रहे थे चोटे चुहे हाँ हाँ पिप पिजिए याँ हाँ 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 थार्ड झारो प्रेव प्रेव थारो प्रेव रुऱ् थारोज रारो। तुम ये लडाई नहीं जीत सकते जैक हॉल अपनी चलती फिरती मशीन को रोख लो बेशक मैं जीत सकता हूं शक्तिमान मेरी मशीन बहुत अच्छे से प्रोग्राम्ट है खत्म कर दो इसे हुआ हा प्रीडा सबड़ है हुआ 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 गुआ तुम्हारा सफ़र अच्छा गुज़रे प्रोफेसर तुमने बेशक प्रोफेसर को बचा लिया है शक्तीमान पर तुम डिगोजे के हलिकॉप्टर तक वक्त पर नहीं पहुच पाओगे ये तो बड़ी याग है मेरी एंटी मिसाइल मिसाइल्स ऐसे काम क्यों नहीं करती क्योंकि वो योगा नहीं करते और नहीं रेड सुपर सूट्स पहनते है पहँ मिसाइल्स करते है यहाँ नहीं नहीं है नहीं है नहीं है नहीं है नहीं है next, next अब तुम जैकॉल के कंट्रोल में नहीं हो तुम एक बहादुर सिपाई हो याद है ना क्या? क्या हुआ था? कहा हूँ मैं? तुम आमी बेस पर हो तुम्हारा एक मिशन था अपने देश की रक्षा का पर उस चैकॉल ने मुझे मौंस्टर बना दिया तुम कौन हो? तुमने मुझे खत्म क्यों नहीं किया? क्योंकि मैं तुम्हारे अंदर के अच्छाई देख सकता हूँ मैं हूँ शक्तिमान और अब तुम आजाद हो मेरे दोस्त फिर से अपने देश की सेवा करने के लिए आजाद मुझे मेरी जंदगी फिर से लोटाने का शुक्रिया मुझे तुम से मिलकर खोशी हुई फिक्र मत करो मैं इनहें समखा दूगा नई रुको नेक्स नई नई तुमने बेशक मेरे सूपर वारियो को अपनी अच्छाई और अपने ज्यान से भैका दिया है शक्तिमान पर अगली बार तुम्हारी किस्मत इतनी अच्छी नहीं होगी पावा मैं उठा देता हूं उमीद करता हूं कि तुम्हें बड़िया स्टोरी मिल गई है बेशक मिली है शुक्रिया पर कितना अच्छा होता अगर तुम और नेक्स मुझे इंटर्व्यू देते तो तो ले लो एक्स्क्यूज में बड़िया पात्मारा है लगान वेहान कहां है हाई मैं तो बस अपना सिक्यूरिटी बैज ढून रहा था वो तुम्हारे पॉकेट पर है कि येहा हा लुके झा 맞ा है कर दो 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 कर दो